बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com चंद्रमा मन सो जायतह चंद्रमा मन का अधिपती है मुख्य रूप से जो आपके मन को नियंतरित करता है वो है चंद्रमा इसके अलामा बुद्ध जो है वो आपकी बुद्धी है लेकिन बहुत हद तक ये भी आपके मन को प्रभावित करता है क्योंकि आपकी बुद्धी भी आपके मन पर असर डालती है जो जल की तीनो राशियां है करक राशी, विष्चिक राशी और मीन राशी ये जो जल का कंपोनेंट है, जल का जो कंपाउंड है, ये भी मन से संबंद रखता है कुंडली का चतुर्त भाव आपका हृदय है, आपकी सोच है, आपकी भावना है और पंचम भाव आपकी सोच के अलामा आपकी बुद्धी भी है यानि चतुर्थ और पंचम भाव भी आपके मन से संबंद रखता है हमारे आचारियों ने इस बात को देखा कि तिथियों और नक्षत्रों का भी मन पर असर पढ़ता है इसलिए अलग-अलग तिथियों पर वरत रखने की बात की गई दिनों पर नहीं तिथियों पर बात की गई एक आधिशी को परत रखो, पूर्डिमा को रखो, अमावस्या को रखो क्योंकि अलग-अलग तिथियां आपके मन पर अलग-अलग असर डालती है ये बात भी आपको समझ लेनी चाहिए मन जो है न दुनिया में सबसे ज़ादा शक्तिशाली है भगवत गीता पूरी यही बताती है कि मन को कंट्रोल कैसे किया जाएगा मन ऐसा होता है कभी बड़ा खुश है, कभी बड़ा उदास है, कभी बड़ा डिप्रेसिव है, कभी बड़ा उत्साहित है तो मन में उतार चड़ाओ क्यूं होता है और कब होता है जिन लोगों की कुंडली में चंद्रमा कमजोर होगा या बुद्ध कमजोर होगा या दोनों कमजोर होंगे तो मन में उतार चड़ाओ जादा रहेगा चंद्रमा अगर उच्छ राशी में बैठ जाए विरिशब राशी में बैठ जाए तो भी देखा गया है कि मन की स्थिती में उतार चड़ाव रहता है मन बड़ा सेंसिटिव वाले पार्ट पर एक्टिव हो जाता है केंद्र स्थान जो कुंडली के हैं लगन चतुर्त सप्तम और दशम अगर ये खाली हो तो भी मन में उतार चड़ाव रहता है जिन लोगों की खान पान की आदिते खराब होती है तामसिक भोजन गरहन करते हैं या असात्विक भोजन गरहन करते हैं उनका मन भी अच्छा नहीं होता नींद में अगर गरबड़ी होती है, नीद आपको गहराई से नहीं आती, तो भी आपकी मानसिक स्थिती में उतार चड़ाव रहता है और हाथ में अगर आपके रेखाओं का जाल है हाथ की अथेलियों में रेखाओं का जाल है तो भी मानसिक स्थिती में उतार चड़ाओ बना रहता है देखिए चंद्रमा अगर आपकी कुंडली में शुब गरह के प्रभाव में है जैसे बिहस्पती के प्रभाव में हैं, शुक्र के प्रभाव में हैं, चंदरमा खुद भी बली है यानि चंदरमा शुभत्व लिये हुए है तो आपका मन मजबूत रहेगा अगर आपका बुद्ध मजबूत हो जाए, मालिया चंद्रमा खराब भी है तो आप अपनी बुद्धी से अपने मन को समझा बुजा कर भी अपने मन को अच्छा करनेंगे केंद्र में अगर आपके शुबग्रह केवल शुबग्रह बैठे हैं तो इससे भी मन की स्थिती आपकी मजबूत बनी रहती है अगर कुंडली में ब्रिहस्पती विशेश मजबूत है कुंडली में ब्रिहस्पती विशेश अच्छा है तो भी मन की स्थिती मजबूत बनी रहती है अगर आप गहरा ध्यान करते हैं या सही मंत्रों का जब करते हैं तो इससे भी मन को मजबूत करना आसान होता है जिन लोगों का खान पान सही होता है, रूटीन यानि जीवन चरिया सही होती है ऐसे लोगों का मन वाला हिस्सा भी बिलकुल ठीक बना रहता है मेंटल लेवल को, मानसिक स्थिती को या मन को अगर मजबूत करना चाहते हैं तो क्या करेंगे पहला काम रोज सुबा उठिये, स्नान कीजिये और सूर्य भगवान को जल चड़ाइए गायत्री मंत्र का सुबा और शाम 108 बार जब करिये जो भी आप भोजन ग्रहन करते हैं, वो सादा हो, सात्विक रहे तो ज़्यादा अच्छा होगा साथी साथ एकादिशी का उपवास जरूर रखियेगा शुकल पक्ष की भी और कृष्न पक्ष की भी और सलाह लेकरके एक मोती या एक पन्ना अगर आप धारन करें तो आपको लाब होगा लेकिन बिना सलाह के मत पहनियेगा और रोज सोने के पहले पलंग पे बैठ करके भगवान का ध्यान करें या भगवान से प्राथना करें रोज रात में ऐसा करें तो सुबा जब सो करके उठेंगे तो आपका मन प्रफुलित रहेगा मन की चिंताएं समाप्त हो चुकी होगी